अगर आप लैबटोप या मोबाइल रिपेरिंग करना चानते हैं, इसका आपके पास experience है, तो आप अपनी खुद की लैबटोप और मोबाइल रिपेरिंग की दुकान कहो सकते हैं। जी हाँ, दरसल नहरू प्लेस में एक रिपेरिंग की दुकान चला रहे, एक दुकानदार राहुल कुमार ने लोकल 18 की टीम से बात करते हुए बताया कि बिना डिगरी के रिपेरिंग की दुकान 15 सालों से चला रहे हैं। उन्होंने बताया कि यह काम करनी के लिए कोई बड़ी डिगरी लेने की जरुरत नहीं है। बस इस काम का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। राहुल ने बताया कि मोबाइल और लैप्टोप रिपेरिंग की दुकान खोलने के लिए सबसे पहले आपको अच्छी सी लोकेशन देखनी होगी। वहीं अगर यह बिजनेस आप अपने किसी लोकल एरिया में खोल रहे हैं तो आपको स्टार्टिंग में पचास हजार इंवेस्ट करना होंगे जसमें सारे टूल्स आजाएंगे। इसके अलावा आपको नेरो प्लेस में अपनी कोई दुकान खोलनी है तो उसके लिए आपको शुरू में डेल लाग तक का इंवेस्मेंट करना होगा। वहीं अगर आप कोई भी बिजनेस शुरू करते हैं तो आपको सिये द्वारा जीस्टी नंबर भी बनवाना होगा। वहीं आप इसके प्रॉफिट की बात करें तो राहुल ने बताया कि रिपेरिंग की दुकान में रोजाना हजार रुपे से लेकर दो हजार रुपे तक क प्रॉफिट हो जाता है। आज पास में कहीं भी रहता हो प्रोपर एक दुकान उसके लिए होनी चाहिए। अच्छा तुम्हें बात करना होगा दुकान के लिए। तूल सारे आज़ेंगे तो करीबन करीबन डेल लाक रुपे तो चाहिए। अगर मैं इंकम की बात करूं तो कितना वो मिल जाएगा आपको डेली का तो मान के चलिए दुकान दारी में कोई हिसाब नहीं होता। लोकल एटीम दिल्ली से रिया पांडी की रिपोर्ट। झाल की याज़ेंगे तो कि अलिए दुकान दारी में एक तो कितना दारी में आपकश तो नहीं होता कि छूंट।